जीफांग आप डाउन्डोड करें और देखें पूरे एपिसोड बिलकुल फ्री मारे तेवर ठीक नहीं लग रहे हैं फिर से याद दिला रहा हूं सम्धियों के समने कोई ट्रामा मत करना प्लीज चलकी खातर प्लीज मिस्स ठाकुर शगुन की रसम पूरी कर ले आप अपने हाथों से शगुन की थाली पेटी की मा के हाथों में रख दीजे चली पीर सुनाये तुम विडियो बहुत अच्छे बनाते हूं इसका विडियो ज़रूर लेना बहुत ही स्पेशल मोमेंट है यह माफ कीजेगा हम यह शगुन नहीं ले सकते क्योंकि हमको यह रिष्टा मंजूर ही नहीं है आप अप्छे जी आपने इसली बढाया था में हाप अपर एक मिन को कुछ नहीं हो आप सब ठीक है आप बैठेए आप फिकर में देगे ए ए ए अपू क्या कर यह पूँ सब के सामने ड्रामा क्यों कर रहे हों शगुन की थाली आई है ना उसे एकसेप्ट कर लोना चुप चाप अजर चवी के लिए कर रहा हो गए इसली एक बाप होने के नाते उसकी खुशी के लिए कर रहा हो है इसली जब आप पहली बार यहां पर रहे थे ना हम नहीं चाहते थे किया बच्णों से मले पिर आपकी आखों में बापका प्यार देखकर और हमने दिखा कि आप कितना बच्ट्रों से मिलना चाहते हैं, हमने आपको मिलने दिया हमने आपको बाप का हग दिया और हमसे ही माँ का हग छीन रहें तुम होती कौन हो मुझे बाप का हग देने वाले आपको बाप हूँ मैं चमी का तिनों बेटियों का अब इस पर प्रॉब्लम हो रही है चविक खुश हो रही है तो वो ने दो ना जो ठीक है वो करो दूद राइट थीज अब ओगर बच्चा कुछ गलत कर रहा हो तो हम उसे इसलिए करने दे क्योंकि उसकी खुशी है गलत गलत होता है जब अच्छा कुछ गलत करता है तो मा का हक होता है कि इसका कौन पकड़ के उसके सही रास्ते पले कर रहा है जो गलत है वो हम उसे नहीं करने देंगे हम वही करेंगे जो चवी के लिए ठीक है और ये शादी चवी के लिए बिल्कुल ठीक नहीं है इसलिए ह आप क्या? आज यहां भगवान भी आकर हमसे कहेगा ना, तो भी हम ये शादी नहीं होने देंगे. घलत चारियो तुम अपो. अब? माफ कीजेगा, हमको ये शगुन नहीं चाहिए. क्योंकि हमको ये रिष्टा मनजूर नहीं है, हम इस रिष्टे को नहीं स्विकार सकते हैं.